Welcome back. आज हम लोग शुरुआत करते हैं जीव विज्ञान के कुछ ऐसे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो परीक्षा के दृष्टि से बहुत इम्पोर्टेंट है। चाहे आप किसी कंपटीशन में भी बैठते हैं, कॉमन ये देखा जाता है कि जीव विज्ञान में जो क्वेश्चन होते हैं अधिकतर जो है ये A F C A T that means air force common admission test में पूछे जाते हैं। जैसे क्वेश्चन उठाता है, जीव विज्ञान के पिता किसे कहा जाता है? जीव विज्ञान के पिता किसे कहा जाता है? Who is the father of biology? तो अरस्तु आप आंसर देंगे। फिर यदि नेक्स्ट क्वेश्चन कहा जाए, जीवन का भौतिक आधार क्या होता है? जीव द्रव्य। जीव द्रव्य जो है जीवन का भौतिक आधार होता है। आपसे फिर क्वेश्चन किया जाए, मान लीजिए कोशिका का शक्ति केंद्र किसे कहा जाता है? कोशिका का शक्ति केंद्र किसे कहा जाता है? तो माइटोकॉन्ड्रिया जो है वो जो है मेन पावर होता है सेंटर का, माइटोकॉन्ड्रिया। ठीक। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन ये इस तरह से उठाया जाए, जो कोशिका भित्ति होती है पर्ण रहित होती है, सेंट्रियोल होते हैं, ये पादप कोशिकाओं के जंतु से विभेदित करती रहती हैं। या इसी क्वेश्चन को हम इस तरह से भी उठा सकते हैं कि निम्न में से कौन सी ऐसी रचना पादप कोशिका को जंतु कोशिका से विभेदित करती है? विभेदित दैट मीन्स विभेदित करती है, यानी आर पार छिद्र का काम करती है। तो आप इस तरह से भी समझ सकते हैं, कोशिका जो भित्ति होती है, पर्णहरित जो होती है, सेंट्रियोल होते हैं, तो ये तीनों प्रकार के जो हैं ये जंतु कोशिका से विभेदित करती हैं। ठीक है। फिर आपको ये पूछा जाए कि मान लीजिए ऐसी कौन सी कोशिका का अंग है जो आत्महत्या की थैली कहा जाता है? कोशिका का अंग को आत्महत्या की थैली कहा जाता है। तो आपका बेसिकली जो है लाइसोसोम, लाइसोसोम एक ऐसी चीज़ होती है जो आत्महत्या के लिए जो है विशेष रूप से एक थैली होता है। ठीक है। फिर आपका क्वेश्चन बनता है, मान लीजिए आ, जो डीएनए होता है ना, डीएनए, डीएनए की द्विगुणित कुंडली मतलब डबल हेलिक्स मॉडल का पता सर्वप्रथम किसने लगाया? तो वाटसन एवं क्रिक, क्रिक, ठीक है, वाटसन एवं क्रिक ने यह डबल हेलिक्स मॉडल का जो है पता लगाया। फिर क्वेश्चन आपका उठता है कि ये बताइए डीएनए का मुख्य कार्य क्या होता है? डीएनए का मुख्य कार्य क्या होता है? तो अनुवांशिक क्रियाओं का संचालन करना, जो अनुवांशिक क्रियाएँ होती हैं उसका मुख्य रूप से संचालन करना यही इसका डीएनए का काम होता है। फिर कहा जाए आरएनए कहाँ पाया जाता है? आरएनए कोशिका द्रव्य में पाया जाता है। इतना आप ध्यान में रहेंगे, कोशिका जो द्रव होता है उसमें आरएनए पाया जाता है। ठीक है, आप दिमाग ये भी लगाएँ कि जो समसूत्री होते हैं, समसूत्री विभाजन यानी मिटोसिस के बारे में निम्न में से कौन से कथन सत्य के लिए चूज किए जाते हैं? ठीक है, समसूत्री विभाजन मोटोसिस के बारे में निम्न में से कौन से कथन सत्य कहे जाते हैं? विभाजन, यह विभाजन सिर्फ कायिक यानी सोमेटिक कोशिका में बना होता है, क्या सत्य है? तो हाँ बिल्कुल सत्य है कि जो विभाजन जब होता है सिर्फ कायिकी कोशिकाओं में होता है। फिर माइटोसिस शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम फ्लेमिंग ने किया था। माइटोसिस शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम फ्लेमिंग जो साइंटिस्ट था वह उसने प्रयोग किया था। आप इसको फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड का रूल, राइट हैंड का रूल आप उसमें भी पढ़ते हैं, फिजिक्स में भी पढ़ते हैं। फिर इसका कंडीशन है जिसमें मातृ कोशिका विभाजित होकर दो समान नई संतति कोशिकाओं का निर्माण करती हैं। ये भी बात सही है कि समसूत्री का जिसमें मातृ कोशिका विभाजित होकर।